पृष्ठ संख्या एक सौ उनसठ। अध्याय आठ, Pahnawe का सामाजिक इतिहास। इस पर शायद ही हमारा ध्यान जाता हो कि हम जो कपड़े पहनते हैं, उनका भी एक इतिहास है। विभिन्न वर्गों व तबकों के लोग, मर्द, औरत, बच्चे क्या पहने, इसको लेकर हर समाज में कुछ न कुछ नियम होते हैं और कहीं-कहीं तो उनका सख्ती से पालन भी किया जाता है। इन कायदों से दुनिया में लोगों की पहचान बनती है। इन्हीं के ज़रिए वे खुद को परिभाषित करते हैं। इन्हीं से सौम्यता और सुंदरता की, शर्म व मर्यादा की हमारी कसौटियाँ बनती हैं। वक्त बदलता है तो बदलते हैं ये विचार, और कपड़ों में आए परिवर्तनों में इन विचारों की झलक आसानी से देखी जा सकती है। आधुनिक दुनिया के उदय का इतिहास कपड़ों में हुए नाटकीय बदलाव का इतिहास भी है। इस अध्याय में हम आधुनिक काल यानी 19वीं व 20वीं सदी में हुए बदलावों के बारे में सुनेंगे। ये दोनों सदियाँ अहम क्यों हैं? 18वीं सदी में जनवादी क्रांतियों और पूंजीवादी विकास के पहले यूरोप के ज्यादातर लोग क्षेत्रीय वेशभूषा धारण करते थे और उनके कपड़ों का रंग रूप उनके इलाके में उपलब्ध कपड़े की किस्म और कीमत से भी तय होता था। पहनावे की शैलियाँ भी स्थानीय समाज में लोगों की सामाजिक हैसियत से तय होती थीं। इससे फर्क पड़ता था कि आप किस वर्ग के हैं, आप मर्द हैं या औरत। 18वीं सदी के बाद दुनिया के अधिकांश हिस्से यूरोप के उपनिवेश बन गए। जनतांत्रिक आदर्शों का प्रसार हुआ और समाज औद्योगिक होने लगे। इन प्रक्रियाओं के फलस्वरूप लोगों की वेशभूषा व उसके मायने पूरी तरह बदल गए। अब लोग दूसरी संस्कृतियों या इलाकों में उपलब्ध सामग्री व शैली को अपना सकते थे और दुनिया भर के लोग पश्चिमी परिधान में सजने लगे। आपने अध्याय एक में सुना कि फ्रांसीसी क्रांति ने किस तरह सामाजिक व राजनीतिक जीवन के कई पहलुओं को बदल कर रख दिया। क्रांति की आंधी में उस समय की परिधान संहिता जो समचुरी लॉ कहलाती थी, वो भी उड़ गई। आखिर ये कानून थे क्या?
पृष्ठ संख्या 160।
एक, समचुरी कानून और सामाजिक ऊंच-नीच। मध्यकालीन यूरोप में समाज के विभिन्न तबकों पर परिधान संहिताएँ लागू करने के लिए सचमुच के कानून बनाए जाते थे और कानून में अक्सर बारीक चीजों पर भी ध्यान दिया जाता था। करीब बारह सौ चौरानवे से फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी तक फ्रांस के लोगों से उम्मीद की जाती थी कि वे समचुरी कानूनों का पालन करें। इन कानूनों का मकसद था समाज के निचले तबकों के व्यवहार का नियंत्रण, उन्हें खास-खास कपड़े पहनने, खास व्यंजन खाने और खास तरह के पेय, मुख्यतः शराब पीने और खास इलाकों में शिकार खेलने की मनाही थी।
इस तरह मध्यकालीन फ्रांस में साल में कोई कितने कपड़े खरीद सकता है, ये सिर्फ़ उसकी आमदनी पर निर्भर नहीं था, बल्कि उसके सामाजिक ओहदे से भी तय होता था। परिधान सामग्री भी कानून सम्मत होनी थी। सिर्फ़ शाही खानदान ही बेशकीमती कपड़े पहन सकता था। एरमाइन, फर, रेशम, मखमल या जरी की पोशाक सिर्फ़ राजा रजवाड़े ही पहन सकते थे। कुलीनों से जुड़े कपड़ों के जनसाधारण द्वारा इस्तेमाल पर पाबंदी थी। फ्रांसीसी क्रांति ने इस भेदभाव का अंत कर दिया। जैसे कि आप फ्रांसीसी क्रांति ने इस भेदभाव का अंत कर दिया। जैसा कि आप पहले अध्याय को सुनकर जान चुके हैं, जैकोबिन क्लब के सदस्यों ने खुद को सौ कुलौत इसलिए कहना शुरू किया कि वे कुलीन वर्ग के फैशनदार घुटन्ना पहनने वाले लोगों से खुद को अलग दिखा सकें। सौ कुलौत का शाब्दिक मतलब ही था बिना घुटनने वाले। इसके बाद मर्द औरत दोनों ही ढीले ढाले और आरामदेह कपड़े पहनने लगे। फ्रांसीसी तिरंगे के तीन रंग नीला, सफ़ेद और लाल लोकप्रिय हो गए और इन्हें पहनना देशभक्त नागरिक की निशानी बन गया। पोशाक के रूप में दूसरे राजनीतिक प्रतीक भी पहने जाने लगे। स्वतंत्रता की निशानी लाल टोपी, लंबी पतलून और तिरछी टोपियाँ जिन्हें कॉकेट कहा जाता था। पहनावे की सादगी से समानता का भाव प्रकट होता था। इस पृष्ठ पर चित्र संख्या एक। इसमें 18वीं सदी के इंग्लैंड की एक उच्च वर्गीय जोड़ी का चित्र है। अंग्रेज़ कलाकार थॉमस गेंसबोरो 1727 से 1788 द्वारा बनाई गई तस्वीर। नए शब्द, एरमाइन, फर की एक किस्म, कॉकेट, एक तरफ़ करके पहनी जाने वाली टोपी।
पृष्ठ संख्या 161।
अगले पृष्ठ पर चित्र संख्या तीन, जिसमें एक सत्रह सौ इक्यानवे की मध्यवर्गीय महिला दिखाई गई है। चित्र संख्या दो, फ्रांसीसी क्रांति के दौरान एक कुलीन जोड़ी। इस चित्र में दिखाई गई पोशाक भव्य और विस्तृत है। महिला ने चूड़ामणि, सिरसज्जा और फीतों की किनारियाँ पहनी हुई हैं। उसने गाउन के भीतर कॉर्सेट भी पहन रखी है। इससे उसकी कमर सीमित और छोटी रहती थी, ताकि वो पतली कमर वाली दिखे। कुलीन पुरुष अपने जमाने के रिवाज के अनुसार सैनिकों वाला लंबा ओवरकोट, घुटन्ना, रेशमी स्टॉकिंग और ऊँची एड़ी वाले जूते पहने हुए हैं। दोनों ने सज धज वाले नकली विग यानी केश लगा रखे हैं और दोनों के चेहरे पर नाजुक गुलाबी रंग है। ऐसा इसलिए कि कुदरती त्वचा का रंग दिखना अशोभनीय माना जाता था।
चित्र संख्या तीन, सत्रह सौ इक्यानवे, मध्यवर्गीय महिला। चित्र संख्या चार, फ्रांसीसी क्रांति के स्वयंसेवक। चित्र संख्या पाँच, एक सौ कुलौत परिवार, सत्रह सौ तिरानवे। बॉक्स एक। सारे समचुरी कानून सामाजिक ऊंच नीच पर ज़ोर नहीं देते थे। इनमें से कुछ कानून तो आयात से देशी उत्पादों की रक्षा के लिए बनाए गए थे। मिसाल के तौर पर सोलहवीं सदी के इंग्लैंड में फ्रांसीसी और इतालवी सामग्री का आयात कर बनाई गई मखमल की टोपियाँ पुरुषों में बहुत लोकप्रिय थीं। इंग्लैंड ने कानून बनाकर ऊँचे ओहदे के लोगों और छह साल से नीचे के बच्चों को छोड़कर सभी के लिए रविवार को और छुट्टियों के दिन इंग्लैंड में बनी ऊनी टोपी पहनना अनिवार्य कर दिया। ये कानून 26 साल तक कायम रहा और इससे इंग्लैंड के ऊनी वस्त्र उद्योग को खड़ा करने में मदद मिली। क्रियाकलाप। चित्र संख्या दो से पाँच। इन तस्वीरों की भिन्नता से क्रांतिकालीन फ्रांस के समाज व उसकी संस्कृति के बारे में क्या पता चलता है? चित्र संख्या दो से पाँच की व्याख्या को फिर से सुने। इन तस्वीरों की भिन्नता से क्रांतिकालीन फ्रांस के समाज व उसकी संस्कृति के बारे में क्या पता चलता है?
पृष्ठ संख्या एक सौ बासठ।
दो, पोशाक और खूबसूरती के पैमाने। इस पृष्ठ पर पहले चित्र संख्या छह, उच्च वर्गीय शादी का दृश्य। अंग्रेज़ चित्रकार विलियम होगार्थ, सोलह से सत्रह की कृति। चित्र संख्या सात, कुलीन घराने की बच्ची, विलियम होगार्थ का चित्र। इतनी कम उम्र में भी इस बच्ची की कमर बहुत पतली है। ये संभवतः कॉर्सेट के कसाव का नतीजा था। लंबे गाउन से उसकी गति ज़रूर बाधित होती होगी। आगे बढ़ने से पहले इस पृष्ठ पर आने वाले नए शब्दों से परिचय। स्टेज, शरीर सीधा रखने के लिए महिला पोशाक का हिस्सा। कॉर्सेट, चुस्त व सख्त जनाना बॉडिस, इससे देह की आकृति बनती थी। सफरेज आंदोलन, मताधिकार के लिए चलाया गया आंदोलन। सफरेज आंदोलनकारी महिलाओं को भी मताधिकार देने के समर्थक थे। और अब आगे। समचुरी कानूनों के खात्मे का यह मतलब कतई नहीं था कि यूरोपीय देशों में हर कोई एक जैसी पोशाक पहनने लगा हो। फ्रांसीसी क्रांति ने समता का सवाल उठाया था और कुलीन विशेषाधिकारों और उनको समर्थन देने वाले कानूनों की इति कर दी थी। लेकिन सामाजिक तबकों के बीच अंतर बदस्तूर कायम रहा। ज़ाहिर है कि गरीब न तो अमीरों जैसे कपड़े पहन सकते थे, न ही वैसा खाना खा सकते थे। फ़र्क ये था कि अगर वे ऐसा करना चाहते तो अब कानून बीच में नहीं आने वाला था।
इस तरह अमीर गरीब की परिभाषा, उनकी वेशभूषा सिर्फ़ उनकी आमदनी पर निर्भर हो गई और अलग-अलग वर्गों ने अपनी अपनी वेशभूषा विकसित की, जिसमें खूबसूरती, बदसूरती, उचित अनुचित, शालीनता व फूहड़पन के विचार व मानक अलग-अलग थे। पहनावे की शैलियों का फ़र्क मर्दों और औरतों के बीच भी था। विक्टोरियाई इंग्लैंड में महिलाओं को बचपन से ही आज्ञाकारी, खिदमती, सुशील व दब्बू होने की शिक्षा दी जाती थी। आदर्श नारी वही थी जो दुख दर्द सह सके। जहाँ मर्दों से धीर गंभीर, बलवान, आज़ाद और आक्रामक होने की उम्मीद की जाती थी, वहीं औरतों को क्षुद्र, छुई-मुई, निष्क्रिय व दब्बू माना जाता था। पहनावे के रस्मों रिवाज में भी ये अंतर झलकता था। छुटपन से ही लड़कियों को सख्त फीतों से बंधे कपड़ों, स्टेज में कसकर बांधा जाता था। मकसद ये था कि उनके जिस्म का फैलाव ना हो, उनका बदन एक हरा रहे। थोड़ी बड़ी होने पर लड़कियों को बदन से चिपके कॉर्सेट पहनने होते थे। टाइट फीतों से कसी पतली कमर वाली महिलाओं को आकर्षक, शालीन व सौम्य समझा जाता था। इस तरह विक्टोरियाई महिलाओं की अबला दब्बू छवि बनाने में पोशाक ने अहम भूमिका निभाई। 2.1 महिलाओं ने इन तौर तरीकों को कैसे लिया? आदर्श नारी की इस परिभाषा को बहुत सारी महिलाएँ मानती थीं। ये संस्कार उनके माहौल में, उस हवा में जहाँ वे सांस लेती थीं, वो साहित्य जो वे पढ़ती और घर व स्कूल में जो शिक्षा उन्हें दी जाती थी, सर्वव्याप्त था। बचपन से ही उन्हें घुट्टी पिला दी जाती थी कि पतली कमर रखना उनका नारी सुलभ कर्तव्य है। सहनशीलता स्त्रीत्व का ज़रूरी गुण है। आकर्षक व स्त्रियोचित दिखने के लिए उनका कॉर्सेट पहनना आवश्यक था। इसके लिए शारीरिक कष्ट या यातना भोगना मामूली बात मानी जाती थी। लेकिन इन मूल्यों को सभी औरतों ने स्वीकार नहीं किया। 19वीं सदी के दौरान विचार भी बदले। इंग्लैंड में 1830 के दशक तक महिलाओं ने लोकतांत्रिक अधिकारों के लिए लड़ना शुरू कर दिया। सफरेज आंदोलन के ज़ोर पकड़ने पर पोशाक सुधार की मुहिम भी चल पड़ी। महिला पत्रिकाओं ने बताना शुरू कर दिया कि तंग लिबास व कॉर्सेट पहनने से युवतियों में कैसी कैसी बीमारियाँ व विरूपताएँ आ जाती हैं।
पृष्ठ संख्या एक
ऐसे पहनावे जिस्मानी विकास में बाधा पहुंचाते हैं। इनसे रक्त प्रवाह भी अवरुद्ध होता है। मांसपेशियाँ अविकसित रह जाती हैं और रीढ़ भी झुक जाती है। डॉक्टरों ने बताया कि महिलाएँ आमतौर पर कमज़ोरी की शिकायत लेकर आती हैं, बताती हैं कि शरीर निढाल रहता है, जब तब बेहोश हो जाया करती हैं।
स्रोत क। मैरी सोमरविल का नाम अग्रणी महिला गणितज्ञों में आता है। अपने बचपन के अनुभव उन्होंने यूँ बयान किए हैं। हालाँकि मैं अच्छी भली सीधी और स्वस्थ थी, लेकिन मुझे सख्त स्टेज में कस दिया जाता था। आगे स्टील की बस्क होती थी और मेरे फ्रॉक के ऊपर लगे फीते मुझे इतनी ताकत से पीछे खींचे रहते कि मेरे कंधे की पट्टियाँ मिल जाती। फिर स्टील की छड़ का एक अर्धवृत्त मेरी ठुड्डी के नीचे से होता हुआ मेरे स्टेज की स्टील खपच्ची में फंसा होता था। मुझे और मेरी सहेलियों को अपनी पढ़ाई इसी दबी बंधी स्थिति में करनी पड़ती। मार्था सोमरविल, संपादिका, Personal Reflections from Early Life to Old Age of Mary Somerville, London, 1873। स्रोत ख। महिलाओं के बीच प्रचलित वेशभूषा के स्वास्थ्य संबंधी खतरों पर लिखते हुए उस समय के कुछ सरकारी अधिकारी तो व्यग्र हो उठे थे। कॉर्सेट पर हुए इस हमले को ही सुनिए। शरीर विज्ञान कहता है कि हवा प्राणदायी है और गर्दन में रस्सी लगाने और कसे हुए फीते बांधने में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। दम तो दोनों ही स्थितियों में घुट सकता है। कई बार तो तंग स्टेस पहनने का नतीजा ही यही है, दुबला होना, झड़ जाना या मर जाना। महापंजीकार, नाइन्थ एनुअल रिपोर्ट, अठारह सौ सत्तावन। स्रोत ग। क्या आप जानते हैं कि मशहूर अंग्रेज़ कवि जॉन कीट्स सत्रह से 1821 की नज़र में आदर्श महिला कौन थी? वो उस दूधिया गोरी भेड़ जैसी थी जो मर्द की सुरक्षा पाने के लिए मिमियाती हो। अपने उपन्यास वैनिटी फेयर 1848 में थैकरे ने अमीलिया नामक महिला पात्र के आकर्षण का यूँ बखान किया। मेरे ख्याल से उसकी कमज़ोरी ही उसका मुख्य आकर्षण थी। एक मधुर, सुकुमार निर्बलता का एहसास जो उससे मिलने वाले हर मर्द में सहानुभूति और संरक्षण का भाव पैदा करता था। गतिविधि। स्रोत क और ख को सुने। इनसे आपको विक्टोरियाई समाज में पहनावे से जुड़े विचारों के बारे में क्या पता चलता है? अगर आप मैरी सोमरविल के स्कूल की प्रिंसिपल होते तो आप इन कपड़ों को सही कैसे ठहराते? नए शब्द। बस्क। लकड़ी, इस्पात या व्हेल की हड्डी से बनी पट्टी जिसे कॉर्सेट को सख्त बनाने, सहारा देने के लिए आगे लगाया जाता था। गतिविधि। अबलापन और परनिर्भरता के विचार महिलाओं के पहनावे में किस तरह झलकते हैं?
पृष्ठ संख्या एक
अमेरिका में भी पूर्वी तट के गोरे प्रवासी बाशिंदों के बीच ऐसा ही आंदोलन चला। पारंपरिक जनाना लिबास को कई कारणों से बुरा बताया गया। कहा गया कि लंबे स्कर्ट, जैसे घाघरा, लहंगा, फर्श बुहारते चलते हैं, अपने साथ साथ कूड़ा बटोरते हुए चलते हैं, जो बीमारी का कारण है। फिर स्कर्ट इतने विशाल होते थे कि संभलते ही नहीं थे और चलने में परेशानी होने के कारण औरतों का काम करके जीविका कमाना मुहाल था। वस्त्र सुधार से महिलाओं की स्थिति में बदलाव आएगा, ऐसा कहा गया। कपड़े अगर आरामदेह हों तो औरतें काम धंधा कर सकती हैं, स्वतंत्र भी हो सकती हैं। राष्ट्रीय महिला मताधिकार सभा ने श्रीमती स्टेंटन के नेतृत्व में और लूसी स्टोन वाली महिला मताधिकार सभा ने 1870 के दशक में पोशाक सुधार के लिए मुहिम चलाई। उनका कहना था, कपड़ों को सरल बनाओ, स्कर्ट छोटी करो और कॉर्सेट का त्याग करो। इस तरह अटलांटिक के दोनों तरफ़ आसानी से पहने जाने वाले कपड़ों की मुहिम चल पड़ी। सामाजिक मूल्यों में बदलाव लाने में सुधारक फ़ौरन कामयाब नहीं हुए। उन्हें उपहास और रंज दोनों झेलना पड़ा। दकियानूस तबकों ने हर जगह परिवर्तन का विरोध किया। उनका प्रलाप ये होता था कि पारंपरिक शैली के परिधान छोड़ देने से महिलाओं की खूबसूरती तो जाती ही रही थी, उनका जनानापन और उनकी शालीनता भी गायब हो गई थी। इन लगातार हमलों से त्रस्त होकर कई महिला सुधारकों ने अपने कदम वापस घरों में खींच लिए और एक बार फिर पारंपरिक पोशाक पहनने लगीं। फिर भी 19वीं सदी के अंत तक हवा का रुख बदल चुका था। कई तरह के दबावों में आकर सौंदर्य के विचार और पहनावे की शैलियों में बुनियादी बदलाव आए। नए वक्त के साथ नए मूल्य चलन में आए। इस पृष्ठ पर चित्र संख्या आठ। संयुक्त राज्य अमेरिका की एक महिला पोशाक सुधार के पहले। इसका लंबा गाउन फर्श बुहार रहा है। सुधारकों ने इसी तरह की पोशाक की आलोचना की।
पृष्ठ संख्या एक सौ पैंसठ।
तीन, नया दौर। ये नए मूल्य क्या थे और बदलाव का दबाव कैसे बना? ब्रिटेन में नई सामग्री व नई प्रौद्योगिकी ने इस परिवर्तन को संभव बनाया। दो विश्व युद्धों व महिलाओं की कार्यस्थिति में आए परिवर्तन के चलते भी कुछ और बदलाव हुए। आइए थोड़ा पीछे चलकर सुने कि ये परिवर्तन क्या थे। तीन पॉइंट एक, नई सामग्री। सत्रहवीं सदी के पहले ज़्यादातर ब्रिटिश महिलाओं के पास आमतौर पर फ्लेक्स, लिनन या ऊन के कपड़े बहुत कम होते थे। इन्हें साफ़ करना भी मुश्किल होता था। सन 1600 के बाद Bhaarat के साथ व्यापार के चलते सस्ती व रखरखाव में आसान भारतीय छींट कई यूरोपियों के घरों और अलमारियों का हिस्सा बन गई।
फिर औद्योगिक क्रांति हुई, जिसके दौरान 19वीं सदी में ब्रिटेन ने सूती कपड़ों का थोक उत्पादन और Bhaarat सहित कई देशों में निर्यात करना शुरू किया। यूरोप के बहुत बड़े तबके के लिए सूती वस्त्र अब आसानी से उपलब्ध हो गया। 20वीं सदी की शुरुआत तक कृत्रिम रेशों से बने कपड़े और ज़्यादा सस्ते तथा साफ़ कर पहनने में आसान हो गए। महिला पत्रिकाओं में तूफ़ान खड़ा कर देने वाले भारी भरकम व उलझाऊ अंतर्वस्त्रों को 1870 के दशक तक धीरे धीरे त्याग दिया गया। कपड़े अब हल्के, छोटे और पतले होने लगे। लेकिन फिर भी 1914 तक तो कपड़े एड़ी तक होते ही थे और ये लंबाई तेरहवीं सदी से बदस्तूर चली आ रही थी। लेकिन अगले साल 1915 में ही स्कर्ट का पायचा उठकर अचानक पिंडलियों तक सरक आया। ये सब यकायक हुआ कैसे? इस पृष्ठ पर चित्र संख्या नौ। बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में बदलता पहनावा। चित्र नौ का क। मध्य और उच्च वर्ग की महिलाओं की पहनावे की शैलियाँ भी बदल गईं और झालर भी गायब हो गए। चित्र संख्या नौ का ख। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ब्रितानी हथियार फैक्ट्री में काम करती महिलाएँ। इस समय युद्ध के चलते उत्पादन की मांग को पूरा करने के लिए हज़ारों की तादाद में औरतें काम करने के लिए बाहर निकलीं। सहज गति की ज़रूरत से पहनावे की शैली भी बदली।
पृष्ठ संख्या 166।
3.2 महायुद्ध। महिला परिधान में कई बदलाव तो विश्व युद्धों के कारण हुए। यूरोप में ढेर सारी औरतों ने जेवर और बेशकीमती कपड़े पहनने छोड़ दिए। उच्च वर्ग की महिलाएँ अन्य तबकों की नारियों से घुलने मिलने लगीं, जिससे सामाजिक सीमाएँ भी टूटी और महिलाएँ एक सी दिखने लगीं। पहले विश्व युद्ध यानी 1914 से 1918 के दौरान कपड़ों के छोटे होने के निहायत व्यावहारिक कारण थे। ब्रिटेन में 1917 तक आते आते सत्तर हज़ार औरतें हथियार की फैक्ट्रियों में काम कर रही थीं। वे ब्लाउज व पैंट की कामकाजी वर्दी पर ऊपर से स्कार्फ डाल लेती थीं। बाद में इस वर्दी ने ओवरऑल के साथ टोपी का रूप ले लिया। जंग के लंबा खींचने के साथ साथ चटख रंग गायब होने लगे। हल्के रंग पहने जाने लगे, यानी कपड़े सादे और सरल हो गए। स्कर्ट तो छोटे हुए ही, ट्राउज़र भी जल्दी पाश्चात्य महिला की पोशाक का अहम हिस्सा बन गया। इससे उन्हें चलने फिरने की बेहतर आज़ादी हासिल हुई और सबसे ज़रूरी बात, सहूलियत की खातिर औरतों ने बाल भी छोटे रखने शुरू कर दिए। बीसवीं सदी आते आते कठोर और सादगी भरी जीवन शैली गंभीरता और प्रोफेशनल अंदाज का पर्याय हो गई। बच्चों के लिए नए विद्यालयों में सादी पोशाक पर ज़ोर दिया गया और तड़क भड़क को हतोत्साहित किया गया।
लड़कियों के पाठ्यक्रम में भी जिम्नास्टिक व खेलों का प्रवेश हुआ। खेलने कूदने में उन्हें ऐसे कपड़ों की दरकार थी जिससे उनकी गति में बाधा न पड़े। उसी तरह काम हेतु बाहर जाने के लिए उन्हें आरामदेह और सुविधाजनक कपड़ों की ज़रूरत थी। इस तरह गौर कीजिए कि पहनावे का इतिहास समाज के वृहत्तर इतिहास से नथा गुथा है। हमने ये भी सुना कि पहनावे और खूबसूरती की परिभाषा कैसे समाज की प्रभुत्वशाली संस्कृति और रवैये से तय होती है और कैसे ये ख्याल वक्त के साथ बदल जाते हैं। ये भी साफ़ हो गया होगा कि किस तरह सुधारकों और रूढ़िवादियों के बीच इन आदर्शों को शक्ल देने के लिए संघर्ष चले और टेक्नोलॉजी व अर्थव्यवस्था के बदलाव तथा नए वक्त के दबाव ने लोगों को परिवर्तन की ज़रूरत का एहसास कराया।
पृष्ठ संख्या एक सौ सड़सठ।
चार, औपनिवेशिक Bhaarat में बदलाव। पहले इस पृष्ठ पर दिए गए चित्र। चित्र संख्या दस। इसमें अठारह में बंबई में पारसी दिखाए गए हैं। चित्र संख्या ग्यारह। गोवा में ईसाई धर्म और पश्चिमी पहनावा अपनाने वाले 1907। चित्र संख्या बारह। Cartoon, the modern patriot Gaganendranath Tagore, बीसवीं सदी की शुरुआत में। एक ऐसे बेवकूफ़ आदमी की व्यंग्यपूर्ण तस्वीर जो पश्चिमी पहनावे की नकल भी करता है और मातृभूमि से प्यार का दावा करने से भी नहीं चूकता। उस जमाने के बहुत सारे कार्टूनों में सिगरेट पीते और पश्चिमी कपड़े पहने थुल-थुल व्यक्ति को उपहास का पात्र बनाया जाता था। चित्र संख्या तेरह। इंडियन शारीवारी में छपा एक कार्टून, अठारह और अब आगे। इस दौर में Bhaarat में क्या हो रहा था? औपनिवेशिक काल में पुरुष और नारी परिधानों में महत्वपूर्ण बदलाव हुए। एक तरफ़ तो इसके पीछे पश्चिमी ड्रेस शैली और मिशनरियों के काम का असर था तो दूसरी तरफ़ भारतीयों द्वारा प्रचारित ऐसे पहनावे का भी, जो देसी परंपरा व संस्कृति में रचा बसा हो। कपड़ा और पहनावा दरअसल राष्ट्रीय आंदोलन के निहायत महत्वपूर्ण प्रतीक बन गए। 19वीं सदी में हुए बदलावों पर एक उड़ती नज़र डालें तो 20वीं सदी के परिवर्तन की बेहतर समझ बन पाएगी। जब 19वीं सदी में पश्चिमी वेशभूषा आई तो हिंदुस्तानियों की प्रतिक्रिया तीन तरह की थी। एक, बहुत से लोग, खासकर मर्द, पाश्चात्य पहनावे की कुछ चुनिंदा चीज़ों को अपनाने लगे। पश्चिमी फ़ैशन के कपड़े अपनाने वालों में पहला नंबर पश्चिमी Bhaarat के अमीर पारसियों का था। बैगी ट्राउज़र और फेंटा या हैट के साथ कॉलर वाले कोट और बूट पहने जाते थे। और जेंटलमैन दिखने में कोई कसर न रह जाए, इसलिए हाथ में एक छड़ी भी ले ली जाती थी।
इस समूह के लोगों के लिए पश्चिमी परिधान आधुनिकता और प्रगति का प्रतीक था। पश्चिमी ड्रेस का आकर्षण निम्न जाति के उन तबकों में भी था जिन्होंने ईसाई धर्म अपना लिया था। उनके लिए ये मुक्ति का प्रतीक था। यहाँ भी औरतों से ज़्यादा मर्दों ने ये चलन अपनाया। दो, कुछ लोगों का निश्चित मत था कि पश्चिमी संस्कृति से पारंपरिक सांस्कृतिक अस्मिता का नाश हो जाएगा। उनके लिए पश्चिमी पोशाक पहनना कलयुग के आने जैसा था। इस पृष्ठ पर छपे कार्टून में धोती के साथ बंगाली बाबू द्वारा फिरंगी बूट और हैट पहनने के लिए उसका मखौल उड़ाया गया है। तीन, कुछ पुरुषों ने इस दुविधा का हल ऐसे ढूंढा कि बगैर अपनी भारतीय पोशाक छोड़े पश्चिमी कपड़े पहनने शुरू कर दिए। 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में कई बंगाली अफसरों ने घर के बाहर काम के लिए पश्चिमी शैली के वस्त्र रखने शुरू किए और घर आते ही वे आरामदेह हिंदुस्तानी कपड़ों में समा जाते थे। बीसवीं सदी के मानव शास्त्री वेरियर एल्विन याद करते हैं कि पूना में पुलिसकर्मी ड्यूटी से आते वक्त सड़क पर ही कपड़े बदल लेते और घर तक सिर्फ़ ट्यूनिक व अंतर्वस्त्र में ही पैदल जाते। बाहरी और अंदरूनी दुनिया का ये अंतर अभी भी कई लोग बरतते हैं।
पृष्ठ संख्या एक सौ अड़सठ।
कुछ अन्य लोगों ने पश्चिमी और देशी पोशाक को एक साथ पहनकर इस उधेड़बुन से राहत पाई। लेकिन हम सुनेंगे कि वेशभूषा में बदलाव के इस इतिहास में काफ़ी उठापटक है। 4.1 जाति संघर्ष और पोशाक परिवर्तन। हालाँकि Bhaarat में यूरोपीय किस्म के समचुरी कानून नहीं थे, लेकिन यहाँ खान पान वेशभूषा रहन सहन की अपनी सख्त सामाजिक संहिताएँ थीं। उच्च जाति व निम्न जाति के लोग क्या पहनेंगे, क्या खाएँगे, ये जाति प्रथा द्वारा तय था और इन आचार संहिताओं के पीछे कानून की ताकत थी। इसलिए जब भी Pahnawe में बदलाव से इन आचारों का उल्लंघन हुआ, हिंसक सामाजिक प्रतिक्रियाएँ हुईं। मई 1822 में दक्षिण Bhaarat की त्रावणकोर रियासत में उच्च जाति के नायरों ने शनार जाति की महिलाओं पर हमला किया, क्योंकि उन्होंने अपने शरीर के ऊपरी भाग पर कपड़े डालने की हिम्मत की थी। आगे के दशकों में वस्त्र संहिता को लेकर कई हिंसक टकराव होते रहे। ताड़ी चुआने वाली शनार या नाडर जाति के लोग दक्षिण त्रावणकोर में नायर जमींदारों के यहाँ काम करने के लिए जाकर बस गए थे। निचली जाति के माने जाने के कारण उन्हें छतरी लेकर चलने, जूते या सोने के गहने पहनने की मनाही थी। स्थानीय रिवाज था कि क्या मर्द, क्या औरत ऊँची जाति वालों के सामने ऊपरी शरीर कोई नहीं ढकेगा।
ईसाई मिशनरियों के प्रभाव में आकर धर्मांतरित शनार महिलाओं ने 1820 के दशक में सिली हुई ब्लाउजों और कपड़ों से ऊँची जाति वालों की तरह अपना तन ढकना शुरू कर दिया। जल्द ही ऊँची जाति के नायर हरकत में आ गए और उन्होंने सरेआम इन औरतों पर हमले करके उनके ऊपरी वस्त्र फाड़ने शुरू कर दिए। अदालत में भी पोशाक परिवर्तन की इस मुहिम के खिलाफ अर्जियाँ दी गईं। ऐसा इसलिए भी हुआ चूँकि शनार इस समय ऊँची जाति की मुफ़्त सेवा टहल करने से इनकार करने लगे थे। शुरू शुरू में त्रावणकोर की सरकार ने अठारह में घोषणा करवाई कि शनार औरतें अपने शरीर के ऊपरी हिस्से को ढकने से बचें, लेकिन इसके बावजूद शनार ईसाई, यहाँ तक कि शनार हिंदू महिलाओं ने अंगिया, ब्लाउज जैसे ऊपरी वस्त्रों को अंगीकार करना जारी रखा। त्रावणकोर में 1855 में दास प्रथा की समाप्ति से ऊँची जाति वाले और कुंठित हुए। उन्हें लगा कि उनका नियंत्रण टूट रहा है। अक्टूबर अठारह में जब एक दिन बाज़ार में शनार महिलाओं पर हमले हुए और उनके कपड़े उतारे गए तो दंगा भड़क उठा। घर लूटे गए, गिरजाघरों को जलाया गया।
पृष्ठ संख्या एक सौ उनहत्तर।
आखिर में सरकार ने एक और घोषणा जारी की, जिसके तहत शनार महिलाओं, चाहे हिंदू हों या ईसाई, उनको जैकेट आदि से ऊपरी शरीर को मर्ज़ी मुताबिक ढकने की इजाज़त मिल गई। लेकिन ठीक वैसे नहीं जैसे ऊँची जाति की महिलाएँ ढकती थीं। इस पृष्ठ पर दिए गए दो चित्र। चित्र संख्या चौदह, यूरोपीय मेहमान शाहजहां के दरबार में तोहफे लाते हुए, आगरा 1633 पातशाहनामा से। तस्वीर के निचले सिरे पर टोपियाँ पहने यूरोपीय हैं। गौर करने लायक बात है कि दरबारियों की पगड़ियों और इन मेहमानों की टोपियों में कितना फ़र्क है। चित्र संख्या पंद्रह। सर एम विश्वेश्वरैया, जाने माने इंजीनियर, टेक्नोक्रेट और 1912 से 1918 तक मैसूर रियासत के दीवान। वो पश्चिमी शैली के थ्री पीस सूट के साथ पगड़ी पहनते थे। 4.2 ब्रिटिश राज और पोशाक संहिताएँ। भारतीय वेशभूषा पर अंग्रेज़ों की क्या प्रतिक्रिया हुई और हिंदुस्तानियों का अंग्रेज़ी रवैये के प्रति क्या रुख रहा? अलग अलग संस्कृतियों में किसी भी परिधान के अक्सर भिन्न भिन्न अर्थ लगाए जाते हैं। इससे कई मौकों पर गलतफहमी पैदा होती है, टकराव होते हैं। पहनावे में ब्रिटिश राज के दौरान आए बदलाव इसी टकराव का नतीजा थे।
जरा पगड़ी और टोप यानी हैट को ही लें। जब शुरू शुरू में यूरोपीय व्यापारी Bhaarat आने लगे तो उनकी पहचान हैट वालों की थी, जबकि हिंदुस्तानियों की पगड़ वालों की। सिर पर धारण की जाने वाली ये दो चीज़ें न केवल देखने में भिन्न थीं, बल्कि उनके मायने भी जुदा जुदा थे। Bhaarat में पगड़ी धूप व गर्मी से तो बचाव करती ही थी, सम्मान का प्रतीक भी थी, जिसे जब चाहे उतारा नहीं जा सकता था। पश्चिमी रिवाज तो ये था कि जिन्हें आदर देना हो, सिर्फ़ उनके सामने हैट उतारा जाए। इस सांस्कृतिक भिन्नता से गलतफहमी पैदा हुई। ब्रिटिश अफसर जब हिंदुस्तानियों से मिलते और उन्हें पगड़ी उतारते न पाते तो अपमानित महसूस करते। दूसरी तरफ़ बहुतेरे हिंदुस्तानी अपनी क्षेत्रीय और राष्ट्रीय अस्मिता को जताने के लिए जानबूझकर पगड़ी पहनते। इसी तरह का टकराव जूतों को लेकर हुआ। 19वीं सदी की शुरुआत में रिवाज था कि फिरंगी अफसर भारतीय शिष्टाचार का पालन करते हुए देसी राजाओं व नवाबों के दरबार में जूते उतार कर जाएँगे। कुछ एक अंग्रेज़ अधिकारी भारतीय वेशभूषा भी धारण करते थे। लेकिन 1830 में सरकारी समारोहों पर उन्हें हिंदुस्तानी लिबास पहनकर जाने से मना कर दिया गया, ताकि गोरे मालिकों की सांस्कृतिक नाक ऊँची बनी रहे। इसी पृष्ठ पर बॉक्स तीन, सिर पर पगड़ी। पेटा के नाम से विख्यात मैसूरी पगड़ी की किनारी पर सोने की पट्टी चढ़ी होती थी। ये पगड़ी 19वीं शताब्दी के मध्य में मैसूर दरबार की दरबारी वर्दी हुआ करती थी। 19वीं शताब्दी के आखिर में बहुत सारे अफसर, शिक्षक और कलाकार पगड़ी पहनने लगे थे। वे अक्सर पश्चिमी सूट और पगड़ी दोनों साथ पहनते थे, जो इस बात का प्रतीक था कि वे रियासत के कर्मचारी हैं। अब मैसूरी पगड़ी मुख्य रूप से समारोहों के मौके पर और प्रतिष्ठित मेहमानों के स्वागत के समय ही पहनी जाती है।
पृष्ठ संख्या 170।
लेकिन दूसरी तरफ़ हिंदुस्तानियों से उम्मीद की जाती थी कि वे भारतीय पोशाक संहिता का पालन करें और दफ्तर भारतीय परिधान में ही जाएँ। सन 1824 से 1828 के बीच गवर्नर जनरल एमहर्स्ट इस बात पर अड़ा रहा कि उसके सामने पेश होने वाले हिंदुस्तानी नंगे पाँव आए, लेकिन इस जिद को कड़ाई से लागू नहीं किया गया। 19वीं सदी के मध्य तक जब लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल था, पादुका सम्मान की ये रस्म सख्त हो गई और अब भारतीयों को किसी भी सरकारी संस्था में दाखिल होते समय जूते निकाल देने पड़ते थे। हाँ, यूरोपीय पोशाक पहनने वालों को इससे छूट अवश्य मिली हुई थी। सरकारी सेवा में कार्यरत भारतीय इस नियम से त्रस्त महसूस करने लगे।
पादुका सम्मान नियम के उल्लंघन की एक मशहूर घटना अठारह में सूरत की अदालत में घटी। सूरत की फौजदारी अदालत में असेसर लगान आंकने वाले के ओहदे पर कार्यरत मनोक जी कोवास जी एंटी ने सत्र न्यायाधीश की अदालत में जूते उतारने से इनकार कर दिया। जज जिद किए रहा कि श्रेष्ठ को आदर देने की हिंदुस्तानी परंपरा के मुताबिक उन्हें जूते उतारने ही होंगे, लेकिन मनोक जी भी अड़े रहे। तब अदालत में उनके प्रवेश पर पाबंदी लगा दी गई। उन्होंने विरोध जताते हुए बंबई के गवर्नर को पत्र लिखा। अंग्रेज़ों का कहना था कि चूँकि भारतीय किसी भी पवित्र स्थान या घर में घुसने से पहले जूते उतारते ही हैं तो वे अदालत में भी वैसा ही क्यों ना करें। इस पर जो बहस चली, उसमें भारतीयों ने कहा कि पवित्र जगहों या घर की बात दूसरी है। पहली बात तो यह है कि बाहर में धूल और गंदगी होती है, जो जूतों में लगकर अंदर साफ़ सुथरी जगहों तक चली आएगी, जहाँ लोग अक्सर ज़मीन पर ही बैठते लेटते हैं। दूसरी बात, चमड़े का जूता तो वैसे ही अशुद्ध होता है, लेकिन अदालत जैसी सार्वजनिक जगह आखिर घर तो है नहीं। इन सब के बावजूद अदालत में जूतों के प्रवेश की इजाज़त मिलने में बरसों लग गए। इस पृष्ठ पर स्रोत घ। जब सूरत की फौजदारी अदालत में मनोक जी से अपने जूते उतारने के लिए कहा गया अठारह में तो उन्होंने जज से कहा कि वो अपनी पगड़ी उतार सकते हैं, लेकिन जूते नहीं उतारेंगे। उन्होंने कहा, पगड़ी उतारना अदालत के मुकाबले मेरे लिए कहीं ज़्यादा बड़ी बेइज्जती होती, लेकिन मैं पगड़ी उतारने का हुक्म मान लेता, क्योंकि इस मामले में चेतना या धर्म का कोई मामला नहीं है। जूतों के ज़रिए मैं किसी का सम्मान या अपमान नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सिर पर पगड़ी पहनना हमारे लिए किसी के भी प्रति सबसे ज़्यादा सम्मानपरक बात होती है। घर में हम पगड़ी पहनकर नहीं रहते, लेकिन जब भी बाहर किसी सम्मानित व्यक्ति से मिलने जाते हैं तो अपने सामाजिक संस्कारों के कारण पगड़ी पहनकर ही जाते हैं। पर अपने सामाजिक मेल मिलाप में हम, यानी पारसी, किसी के सामने जूते नहीं उतारते, चाहे वो आदमी कितना भी बड़ा क्यों ना हो। क्रियाकलाप। कल्पना कीजिए कि आप 19वीं सदी के मुसलमान हैं और आपको सदी के आखिर में इलाहाबाद उच्च न्यायालय में पेश होना है। आप किस तरह के कपड़े पहनेंगे? क्या वे कपड़े उन कपड़ों से बहुत अलग किस्म के होंगे जिन्हें आप घर पर पहनते हैं?
पृष्ठ संख्या 171।
पाँच, राष्ट्रीय पोशाक का डिज़ाइन। 19वीं सदी के अंत तक Bhaarat में चारों ओर राष्ट्रीय भावना हिलोरें मारने लगी और भारतवासी राष्ट्रीय एकता को व्यक्त करने वाले सांस्कृतिक प्रतीक गढ़ने में जुट गए। कलाकार राष्ट्रीय शैली की कला तलाश रहे थे, जबकि कवि राष्ट्रगान रच रहे थे। राष्ट्रीय झंडे के डिज़ाइन को लेकर भी बहस छिड़ी। राष्ट्रीय पोशाक की खोज राष्ट्र की पहचान को प्रतीकात्मक ढंग से परिभाषित करने की इसी प्रक्रिया का हिस्सा थी।
हिंदुस्तान के कई भागों में ऊँची जाति व वर्ग के स्त्री पुरुषों ने पोशाक को लेकर सचेत प्रयोग किए। बंगाल के टैगोर खानदान ने 1870 के दशक से ही हिंदुस्तानी मर्दों और औरतों के लिए राष्ट्रीय पोशाक डिज़ाइन करने की कोशिश की। रविंद्रनाथ टैगोर की राय थी कि भारतीय राष्ट्रीय पोशाक में हिंदुस्तानी और फिरंगी परिधान का नहीं, बल्कि हिंदू और मुसलमानी पोशाक का मेल होना चाहिए। इस तरह बटनदार लंबा कोट यानी अचकन पुरुषों के लिए सबसे सही माना गया। इसी तर्ज पर अलग-अलग क्षेत्रों की पारंपरिक वेशभूषा से प्रेरणा ली गई। आईसीएस के पहले भारतीय सदस्य सत्येंद्र नाथ टैगोर की पत्नी ज्ञानदानंदिनी देवी 1870 के दशक में बंबई से कलकत्ते लौटकर आईं। उन्होंने पारसी शैली की साड़ी अपनाई, जिसका पल्लू बाएँ कंधे पर ब्रोच से गुंधा होता था और उसके साथ ब्लाउज और जूतियाँ पहनी जाती थीं। इसको फौरन ब्रह्म समाजी महिलाओं ने भी अपना लिया और तब से इसे ब्रह्मिका साड़ी कहा जाने लगा। ये शैली जल्द ही महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश के ब्रह्म समाजियों और गैर ब्रह्म समाजियों में चल पड़ी। इस पृष्ठ पर दिए गए चित्र। चित्र संख्या 16। लेडी बच्चूबाई 1890, मशहूर पारसी सामाजिक कार्यकर्ता। इन्होंने रेशमी गारा पहन रखा है जिस पर हंस और पियोनी नामक अंग्रेजी फूल का काम है। सौजन्य पारसी ज़ोरोएस्ट्रियन प्रोजेक्ट, नई दिल्ली। चित्र संख्या 17। ज्ञानदानंदिनी टैगोर अपने पति सत्येंद्रनाथ टैगोर और परिवार के अन्य सदस्यों के साथ। उन्होंने पश्चिमी गाउन की तर्ज पर बने ब्लाउज के साथ साड़ी पहनी है। सौजन्य रविंद्र भवन फोटो आर्काइव्स, विश्व भारती विश्वविद्यालय, शांति निकेतन। चित्र संख्या 18। आरसी दत्त की बेटी सरला। उन्होंने पारसी किनारी वाली साड़ी और मखमल का ऊँचे गले वाला ब्लाउज पहना है। इस तरह पहनावे की शैलियाँ तमाम क्षेत्रों और संस्कृतियों में बदल रही थीं। नए शब्द, ब्रह्म समाज, 19वीं सदी का एक धर्म सुधार आंदोलन।
पृष्ठ संख्या 172।
लेकिन अखिल भारतीय शैली विकसित करने की ये कोशिशें पूरी तरह सफल नहीं हुईं। आज भी गुजरात, कोडागू, केरल और असम की महिलाएँ भिन्न-भिन्न किस्म की साड़ियाँ पहनती हैं। स्रोत च। कुछ लोगों ने औरतों के पहनावे में बदलाव की कोशिशों का समर्थन किया, जबकि कुछ लोग इसके विरुद्ध थे।
कोई भी सभ्य देश उस तरह के कपड़ों के खिलाफ है जिस तरह के कपड़े हमारे देश की महिलाएँ आजकल पहनती हैं। ये निहायत बेशर्मी की निशानी है। शिक्षित पुरुष इस स्थिति से बड़े परेशान हैं। तकरीबन हर व्यक्ति सभ्य किस्म के नए Pahnawe की चाह रखता है। हमारे यहाँ बहुत बारीक और पारदर्शी किस्म के कपड़े पहनने का रिवाज चल पड़ा है, जिनसे पूरा शरीर दिखने लगता है। इस तरह के बेशर्मी भरे Pahnawe की ही वजह से अब सभ्यजनों की संगत नहीं मिल पाती। इस तरह के कपड़े हमारे नैतिक उत्थान में बाधक बन सकते हैं। सौदामिनी खस्तागिरी, स्त्रीलोकेर परिच्छद अठारह स्रोत छ। सी केशवन अपनी आत्मकथा जीविता समरम में बताते हैं कि जब 19वीं सदी के आखिरी समय में उनकी सास को पहली बार उनकी ननद ने ब्लाउज लाकर दिया था तो क्या स्थिति पैदा हुई थी। देखने में अच्छा था, लेकिन उसे पहनने पर मुझे गुदगुदी सी होती थी। मैंने उसे उतारा, ध्यान से तह किया और उत्साहपूर्वक मैं उसे अपनी माँ के पास लेकर गई। उन्होंने कड़ी नज़रों से मुझे देखा और कहा, तुम उसे पहनकर कहाँ आवारागर्दी करने जा रही हो? तह करके संदूक में रख दो। मैं अपनी माँ से डरती थी, वो मेरी जान ले लेती। रात में मैंने उसे फिर पहना और पति को दिखाया। उन्होंने कहा कि वो मुझ पर अच्छा लग रहा है। अगली सुबह मैं ब्लाउज पहनकर बाहर आई। मैंने ध्यान नहीं दिया कि बगल से मेरी माँ चली आ रही थीं। तभी मैंने उन्हें नारियल की एक डाली तोड़ते सुना। जैसे ही मैं पीछे घूमी, वो गुस्से से कांपती मेरे सामने खड़ी थीं। उन्होंने कहा, उतारो इसे, अब तुम मुसलमानियों जैसी कमीजें पहनकर घूमोगी। इस पृष्ठ पर चित्र संख्या 19, त्रावणकोर की महारानी, सन 1930। इन्होंने पश्चिमी जूते और लंबी बाह की मर्यादित ब्लाउज पहने हुए हैं। बीसवीं सदी के आरंभ में ये शैली उच्च वर्ग में आम हो चली थी। क्रियाकलाप। ये दोनों उक्तियाँ स्रोत च और छ लगभग एक ही समय की हैं, भले ही Bhaarat के दो अलग हिस्सों केरल और बंगाल से। इनसे आपको जनाना पोशाक और शर्म के आपसी रिश्ते के बारे में क्या पता चलता है। 5.1 स्वदेशी आंदोलन। आपने 20वीं सदी के पहले दशक में बंगाल में हुए स्वदेशी आंदोलन के बारे में सुना है। अगर आपने गौर किया हो तो पाया होगा कि इस आंदोलन के केंद्र में Pahnawe की राजनीति थी। क्या थी ये राजनीति? आपको पता है कि अंग्रेज जब पहले पहल व्यापार करने आए तो हिंदुस्तानी सूती वस्त्र की जबरदस्त मांग पूरी दुनिया में थी। सत्रहवीं सदी में पूरे विश्व के उत्पाद का एक चौथाई Bhaarat में बनता था। अठारहवीं सदी के मध्य में अकेले बंगाल में दस लाख बुनकर थे।
पृष्ठ संख्या 173।
लेकिन ब्रिटेन में हुई औद्योगिक क्रांति ने कताई और बुनाई का मशीनीकरण कर दिया। कच्चे माल के रूप में कपास और नील की मांग बढ़ गई और इसके साथ ही बदल गई विश्व अर्थव्यवस्था में Bhaarat की हैसियत। हिंदुस्तान पर राजनीतिक हुकूमत से ब्रिटेन को दो फायदे हुए। भारतीय किसानों को नील जैसी फ़सलें उगाने के लिए मजबूर किया जा सकता था और सस्ते बने ब्रिटिश उत्पाद आसानी से यहाँ बने मोटे कपड़ों की जगह खपाए जा सकते थे। नतीजा ये हुआ कि मांग के अभाव में Bhaarat के बुनकर बड़ी तादाद में बेरोजगार हो गए और मुर्शिदाबाद, मछलीपट्टनम और सूरत जैसे सूती वस्त्र के केंद्रों का पतन हो गया। लेकिन 20वीं सदी में आकर बड़ी संख्या में लोगों ने ब्रिटिश मिलों में बने कपड़ों का बहिष्कार करना शुरू कर दिया और उनकी जगह खुरदरी, महँगी और दुर्लभ खादी पहनने लगे। ये बदलाव कैसे आया? ब्रिटिश राज के खिलाफ बढ़ते विरोध को काबू में करने के लिए लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल को विभाजित करने का फैसला किया। बंग भंग की प्रतिक्रिया में स्वदेशी आंदोलन ने ज़ोर पकड़ा। पहले तो लोगों से अपील की गई कि वे तमाम तरह के विदेशी उत्पादों का बहिष्कार करें और माचिस और सिगरेट जैसी चीज़ों को बनाने के लिए खुद उद्योग लगाएँ। जन आंदोलन में शामिल लोगों ने कसम खाई कि वे औपनिवेशिक राज का खात्मा करके दम लेंगे। खादी का इस्तेमाल देशभक्ति का कर्तव्य बन गया। महिलाओं से अनुरोध किया गया कि रेशमी कपड़े व कांच की चूड़ियों को फेंक दें और शंख की चूड़ियाँ पहनें। हथकरघे पर बने मोटे कपड़े को लोकप्रिय बनाने के लिए गीत गाए गए, कविताएँ रची गईं। पोशाक में बदलाव की बात ऊँचे तबके के लोगों को ज़्यादा भाई, क्योंकि साधनहीन गरीबों के लिए नई चीज़ें खरीद पाना मुश्किल था। करीब पंद्रह साल के बाद उच्च वर्ग वाले भी वापस यूरोपीय पोशाक पहनने लगे। हालाँकि उस समय बहुत सारे लोग राष्ट्रहित में एक साथ आ जुटे थे, लेकिन बाजारों में अटी पड़ी सस्ती ब्रिटिश वस्तुओं को चुनौती देना लगभग असंभव था। इन सीमाओं के बावजूद स्वदेशी के तजुर्बे ने महात्मा गांधी को ये सीख अवश्य दी कि ब्रिटिश राज के खिलाफ प्रतीकात्मक लड़ाई में कपड़े की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है। 5.2 महात्मा गांधी के पोशाक प्रयोग। महात्मा गांधी की सर्वपरिचित छवि वो है जिसमें वे खुले बदन, छोटी धोती पहने चरखा कात रहे हैं। चरखा कातने और खादी के दैनिक इस्तेमाल को उन्होंने महाप्रतीकों में बदल दिया। आत्मनिर्भरता के इन प्रतीकों में ब्रिटिश मिलों में बने कपड़ों का विरोध भी प्रतिबिंबित था। इस पृष्ठ पर दिया क्रियाकलाप। अगर आप गरीब किसान होते तो क्या खुशी खुशी मिल के कपड़ों का त्याग कर देते? इसी पृष्ठ पर चित्र संख्या 20 महात्मा गांधी की चिर परिचित तस्वीर, खुले बदन चरखा काटते हुए।
पृष्ठ संख्या 174
महात्मा गांधी के वस्त्र संबंधी प्रयोगों में भारतीय उपमहाद्वीप में पहनावे के प्रति बदलते रवैये का सार छुपा हुआ है। गुजराती बनिया परिवार में पैदा होने के कारण अपने लड़कपन में वे कमीज के साथ धोती या पायजामा पहनते थे और कभी-कभार कोट भी। 19 साल की उम्र में 1888 में जब वे कानून पढ़ने लंदन गए तो उन्होंने अपनी चोटी कटवा ली और बाकायदा पश्चिमी सूट अपना लिया ताकि लोग उन पर हंसे नहीं। वापसी पर भी उन्होंने पश्चिमी सूट पहनना जारी रखा, भले ही एक पगड़ी और डाल ली। दक्षिणी अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में 1890 के दशक में वकालत करते हुए उनका पहनावा पश्चिमी ही रहा। लेकिन जल्द ही उन्होंने फैसला किया कि असूटित रहना एक तरह की राजनीतिक घोषणा है। लुंगी कुर्ता पहनने का पहला प्रयोग उन्होंने 1913 में डरबन में किया, जब कोयला खदान मजदूरों को गोली मारे जाने के खिलाफ सिर मुंडाकर उन्होंने अपना सार्वजनिक शोक ज़ाहिर किया। Bhaarat वापसी पर 1915 में वो काठियावाड़ी किसान की वेशभूषा में रहने लगे। 1921 में जाकर उन्होंने छोटी धोती धारण की, जिसे वे आजीवन पहनते रहे। साल भर में स्वराज हासिल करने के उद्देश्य से असहयोग आंदोलन शुरू करने के एक साल बाद 2 सितंबर 1921 को उन्होंने ऐलान किया, मैं चाहता हूँ कि 31 अक्टूबर तक कम से कम अपनी टोपी और गंजी तो त्याग ही दूँ, सिर्फ़ और सिर्फ़ धोती से काम चलाऊं और देह बचाने के लिए कभी-कभार चादर ले लूँ। मैं इस बदलाव की सलाह इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि पर उपदेश कुशल बहुतेरे में मेरी आस्था नहीं है, यानी मैं दूसरों से ऐसा कुछ करने को नहीं कहता जो खुद नहीं कर सकता। चित्र संख्या 21। महात्मा गांधी सात साल के, अपनी सबसे पुरानी तस्वीर में। चित्र संख्या 22, महात्मा गांधी 14 साल के अपने एक दोस्त के साथ। चित्र संख्या 23, महात्मा गांधी अगली पंक्ति में बैठे हैं, दाहिनी ओर, लंदन में 1890, उम्र 21 वर्ष। वे बाकायदा पश्चिमी थ्री पीस सूट में हैं। चित्र संख्या 24, जोहान्सबर्ग 1900 ईस्वी, अब तक पश्चिमी लिबास में, टाई भी है। चित्र संख्या 25, सन 1913, दक्षिणी अफ्रीका सत्याग्रह की पोशाक में।
पृष्ठ संख्या 175।
अगले पृष्ठ पर चित्र संख्या 26, कस्तूरबा के साथ महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद सादे लिबास में। उन्होंने बाद में स्वीकार किया कि बंबई के पश्चिमीकृत अभिजात वर्ग के बीच उन्हें अटपटा सा लगा। उन्होंने कहा कि उन्हें दक्षिण अफ्रीका के मजदूरों की संगति में घर जैसा महसूस हुआ।
अब आगे। तब तक उन्होंने ये तय नहीं किया था कि वे यही पोशाक जीवन भर पहनेंगे, बल्कि वो एक दो महीने के लिए प्रयोग भर करना चाहते थे। लेकिन जल्द ही इसमें उन्हें गरीबों के प्रति निष्ठा का भाव दिखा और उन्होंने कभी कोई और वस्त्र धारण नहीं किया। हिंदुस्तान के फकीर सन्यासियों का बाना सचेत रूप से छोड़कर उन्होंने निर्धनतम भारतीय का पहनावा अपनाया। सफेद और खुरदरी खादी उनके लिए शुद्धता, सादगी और गरीबी का प्रतीक थी। इसे पहनना राष्ट्रभक्ति का पर्याय हो गया और पश्चिमी मिल उत्पादित कपड़ों के विरोध का भी। जब 1931 में गोलमेज सम्मेलन के लिए गांधी जी इंग्लैंड गए तो बिना कमीज के वही छोटी धोती पहने हुए। जब बकिंघम पैलेस जाने की बारी आई तो उन्होंने समझौता करने से इनकार कर दिया और सम्राट जॉर्ज पंचम के सामने भी धोती में ही पधारे। जब पत्रकारों ने उनसे कहा कि सम्राट के हुजूर में जाने के लिए उन्होंने पर्याप्त कपड़े नहीं पहन रखे हैं तो उन्होंने मजाक मजाक में जवाब दिया, सम्राट ने हम दोनों के हिस्से के कपड़े पहन तो रखे हैं।
पृष्ठ संख्या 176।
5.3 खादी पहनना सबके बूते में नहीं था। महात्मा गांधी का सपना था कि पूरा राष्ट्र खादी पहने। उन्हें लगता था कि खादी से, उन्हें लगता था कि खादी से जाति, धर्म आदि के भेद मिट जाएँगे, लेकिन उनके नक्शे कदम पर चलना क्या सबके लिए आसान था? क्या इस तरह की एकता मुमकिन थी? बहुत सारे लोग उनके जैसा एकहरा किसानी वस्त्र नहीं अपना सकते थे, सब चाहते भी नहीं थे। आइए सुने कि गांधी के आह्वान पर कैसी प्रतिक्रियाएँ आईं। इलाहाबाद के सफल वकील और राष्ट्रवादी मोतीलाल नेहरू ने अपना बेशकीमती पश्चिमी सूट त्याग दिया और हिंदुस्तानी धोती कुर्ता अपना लिया, लेकिन उनकी पोशाक मोटे खुरदुरे कपड़े की ना होकर बारीक कपड़े से बनी होती थी। जाति प्रथा के चलते सदियों से वंचित तबकों का पश्चिमी शैली के कपड़ों के प्रति सहज आकर्षण था, इसलिए बाबा साहब अंबेडकर जैसे राष्ट्रभक्तों ने पाश्चात्य शैली का सूट कभी नहीं छोड़ा। कई सारे दलित 1910 के दशक में सार्वजनिक मौकों पर जूते मोजे और थ्री पीस सूट पहनने लगे, जो कि उनकी तरफ से आत्मसम्मान का राजनीतिक वक्तव्य था। एक महिला ने 1928 में महात्मा गांधी को महाराष्ट्र से लिखा, एक साल पहले मैंने आपको हर किसी को खादी पहनने की गंभीर जरूरत पर बोलते सुना और हमने खादी अपनाने की ठानी, लेकिन हम गरीब गुरबा हैं। हमारे पति कहते हैं कि खादी महँगी है। मैं मराठी होने के नाते नौ गज की साड़ी पहनती हूँ और बड़े बुजुर्ग उसे घटाकर छह गज करने की बात पर राजी नहीं होंगे। सरोजिनी नायडू और कमला नेहरू जैसी महिलाएँ भी सफेद हाथ से बुने मोटे कपड़े की जगह रंगीन व डिजाइनदार साड़ियां पहनती थीं।
निष्कर्ष। इस तरह Pahnawe में बदलाव का इतिहास एक तरफ़ जहाँ सांस्कृतिक रुचि और सौंदर्य की परिभाषा में बदलाव से जुड़ा है, वहीं ये आर्थिक व सामाजिक परिवर्तन तथा सामाजिक व राजनीतिक संघर्ष के मसलों से भी उलझा हुआ है। इसलिए वेशभूषा में जब परिवर्तन दिखे तो हमें पूछना चाहिए, ये परिवर्तन क्यों होते हैं? इनसे हमें समाज और उसके इतिहास के बारे में क्या पता चलता है? इनसे हमें रुचि और टेक्नोलॉजी यानी प्रौद्योगिकी, बाज़ार और उद्योग में आए किन बदलावों के बारे में जानकारी मिलती है। क्रियाकलाप। भाग 5.3 में इस आशय के कुछ कारण दिए गए हैं कि Bhaarat के कुछ वर्गों, जातियों और क्षेत्रों में खादी क्यों नहीं फैल पाई। क्या आप इनके अलावा और कोई कारण भी बता सकते हैं?
पृष्ठ संख्या 177।
बॉक्स चार। गांधी टोपी। दक्षिण अफ्रीका से 1915 में Bhaarat लौटने के बाद गांधी जी जो कश्मीरी टोपी कभी कभार पहनते थे, उसे उन्होंने सस्ती सफ़ेद खादी टोपी का रूप दे दिया। ये टोपी वो खुद 1919 के बाद दो साल तक पहनते रहे थे, फिर छोड़ दी। लेकिन तब तक ये राष्ट्रीय वर्दी बन चुकी थी, अंग्रेज़ों के खिलाफ अवज्ञा का प्रतीक। मिसाल के तौर पर ग्वालियर रियासत ने असहयोग आंदोलन के दौरान 1921 में इसे पहनने पर पाबंदी लगाने की कोशिश की। खिलाफत आंदोलन के दौरान बड़ी तादाद में हिंदू और मुसलमान इस टोपी में देखे गए। संथालों की एक टोली ने 1922 में बंगाल पुलिस पर हल्ला बोल दिया। उनकी मांग थी कि संथाल कैदियों को रिहा किया जाए और उन्हें भरोसा था कि गांधी टोपी के चलते गोलियों से उनका बाल बांका न होगा। टोली के तीन सदस्य खेत रहे। कई सारे राष्ट्रभक्त गांधी टोपी पहनकर चलना अपनी शान मानते थे और कई लोगों को तो इस कारण लाठियाँ पड़ी या जेल जाना पड़ा। पहले विश्व युद्ध के बाद खिलाफत आंदोलन के ज़ोर पकड़ने पर फुंदने वाली तुर्की टोपी पहनना हिंदुस्तान में उपनिवेशवाद विरोधी भावना का प्रतीक बन गया। हालाँकि ढेर सारे हिंदू जैसे कि हैदराबाद के भी फैज टोपी पहनते थे, लेकिन जल्द ही ये सिर्फ़ मुसलमानों की पहचान बन गई। इस पृष्ठ पर दिए गए चित्र। चित्र 27 महात्मा गांधी पगड़ी में। चित्र 28 जड़ाऊ कश्मीरी टोपी पहने। चित्र 29 गांधी टोपी लगाए। चित्र 30 सिर मुंडाने के बाद। चित्र 31 अपनी 1931 की यूरोप यात्रा पर। अब तक उनके कपड़े पश्चिमी सांस्कृतिक वर्चस्व के विरोध की अभिव्यक्ति बन गए थे। क्रियाकलाप।
एक, कल्पना कीजिए कि आप एक व्यापारी के चौदह वर्षीय बेटे हैं। इस बारे में एक पैराग्राफ लिखिए कि फ्रांस में लागू किए गए समचुरी कानूनों के बारे में आप क्या सोचते हैं। दो, क्या आप बता सकते हैं कि आजकल सही और गलत पहनावे के बारे में लोग क्या सोचते हैं? ऐसे दो तरह के कपड़े बताइए जिन्हें पहनना एक जगह पर गलत माना जाता है और किसी दूसरी जगह सही माना जाता है।
पृष्ठ संख्या 178।
प्रश्न एक, अठारहवीं शताब्दी में पोशाक शैलियों और सामग्री में आए बदलावों के क्या कारण थे? दो, फ्रांस के समचुरी कानून क्या थे? तीन, यूरोपीय पोशाक संहिता और भारतीय पोशाक संहिता के बीच कोई दो फर्क बताइए। चार, 1805 में अंग्रेज अफसर बेंजामिन हाइन ने बेंगलोर में बनने वाली चीजों की एक सूची बनाई थी जिसमें ये उत्पाद भी शामिल थे। एक, अलग-अलग किस्म और नाम वाले जनाना कपड़े। दो, मोटी छींट। तीन, मखमल और चार, रेशमी कपड़े। बताइए कि 20वीं सदी के प्रारंभिक दशकों में इनमें से कौन-कौन से किस्म के कपड़े प्रयोग से बाहर चले गए होंगे और क्यों? प्रश्न पाँच, 19वीं सदी के Bhaarat में औरतें परंपरागत कपड़े क्यों पहनती रहीं जबकि पुरुष पश्चिमी कपड़े पहनने लगे थे? इससे समाज में औरतों की स्थिति के बारे में क्या पता चलता है? छह, विंस्टन चर्चिल ने कहा था कि महात्मा गांधी राजद्रोही मिडिल टेम्पल वकील से ज्यादा कुछ नहीं है और अधनंगे फकीर का दिखावा कर रहे हैं। चर्चिल ने ये वक्तव्य क्यों दिया और इससे महात्मा गांधी की पोशाक की प्रतीकात्मक शक्ति के बारे में क्या पता चलता है? और प्रश्न सात, समूचे राष्ट्र को खादी पहनाने का गांधी जी का सपना भारतीय जनता के केवल कुछ हिस्सों तक ही सीमित क्यों रहा?
Bhaarat और समकालीन विश्व, अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पुस्तक। निर्माण सहायक विमलेश चौधरी, ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो और शानू मुक्सीम, वाचन स्वर अजीत होरो, इंदु कुमार और सुचित्रा गुप्ता। ध्वनि संपादन तथा निर्माण अजीत होरो तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi.